हमारा उदेश हमारे आसपास में पाए जाने वाले पेंड़ पौधे और उनके असदिये गुनों से परिचाय कराना है नमस्कार दोस्तों मैं संजय भगत अगर हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो किर्पिया आप हमारा चैनल को सस्क्राइब कीजिए इस वीडियो को एक लाइक कीजिए आज एक और बेहतरीन और सदी के विशय में बात करने जा रहा हूं दोस्तों इस घरेलू नुस्का का उप्योग करके हमारे गाउं के कई लोग ठीक हो चुके हैं दोस्तों यह आरंडी का पाधा है इसे आरंड, आरंडी, रेडी, आधी अलग अलग छेतरों में से अलग अलग नाम से भी जाना जाता है दोस्तों अगर किसी वेक्ती का सरीर फूल गया है तो इस पाधा का परियोग कर सकते हैं इस आरंड का पाधा को तोड़ कर पाधा में सरसो का तेल लगा कर उसे आग में गरम कर ले गरम करने के बाद जिस वेक्ती का सरीर फूल गया है उस वेक्ती को सीर में रखकर उसे किसी कपड़ा से बांध ले अगर उस पता को साम में बांधे हैं तो उसको सुबा खोले सुबा खोल कर फिर एक पता को उसी परकार तेल में लगा कर आग में गरम कर ले और फिर एक पता बांध ले इसी परकार लगतार परति दिन परियोग करने से फुला हुआ सरीर धीरे धीरे ठीक हो जाता है यह परियोग किया गया नुस्का है दोस्तों अगर किसी बेक्ती का सरीर फूल गया है तो आप इसका परियोग जरूर करें आज इस छोटी जनकारी के साथ हितना ही फिर मिलेंगे एक नई जनकारी के साथ अगर अभी तक हमारा चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो हमारा चैनल को सस्क्राइब किजिए वीडियो को एक लाइक किजिए अगर किसी परकार की सुझाओ या सहता चाहते हैं तो कोमेंट कर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो अधीक से अधीक स्यार करें जय हिंद दोस्तों वंदि मातरम